हेलो, नमस्ते एंड welcome. आपका स्वागत है StudyIQ PCS Saarthi channel में। आप है मेरे साथ सुप्रिया के साथ और आज हम कंटिन्यू करेंगे तमिलनाडु बुक जो अपनी क्लास ट्वेल्थ वाली आती है, ठीक है, जिसमें आपका मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का पोर्शन होता है, उसको हम कैसे सात दिन के अंदर कवर करें, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि ये अकेली बुक है जो आपको एक्चुअली में गवर्नर जनरल या वाइस रॉय वॉइस हिस्ट्री को पढ़ाती है। आप एनसीईआरटी देखोगे तो उसमें इवेंट वाइज हिस्ट्री लिखी हुई है, आप स्पेक्ट्रम देखोगे इवेंट वाइज हिस्ट्री लिखी हुई है। तमिलनाडु की ओनली बुक है जहां पे आपको हिस्ट्री जो है वो गवर्नर जनरल के हिसाब से दे रखी है। जैसे आपका पहला चैप्टर होगा वॉरेन हेस्टिंग्स, तो उनके कार्यकाल में क्या क्या हुआ, चाहे रिफॉर्म्स हुए, चाहे कोई पॉलिसीज आई, चाहे कोई एक्ट्स आए, चाहे कोई वॉर्स हुए, ठीक है, तो सारी चीजें आ जाएंगी। उनका बिहेवियर कैसा था, उनका कैरेक्टरिस्टिक कैसा था, उनके ऊपर अगर कोई इंक्वायरी चली तो वो सारी चीजें, ठीक है। वॉरेन हेस्टिंग्स, अब ऐसा नहीं है कि उन्होंने सारे कवर करें, जैसे कॉर्नवालिस के बाद जॉन शोर आएंगे, वो कवर नहीं किया, जिनके कार्यकाल में बहुत कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हुई हैं वो लिया है। जैसे आप फिर आएंगे आपके लॉर्ड कॉर्नवालिस, उनकी थोड़ी सी ब्रीफ हिस्ट्री कि वो कैसे आए थे, क्या क्या रिफॉर्म्स हुए, सिविल सर्विसेज, पुलिस, जुडिशरी, ठीक है, उनका मोटो क्या था, उनके टाइम पे अगर कोई एक्ट्स या पॉलिसीज आई थी, ठीक है, वो सारी चीजें। फिर कॉर्नवालिस के बाद आ जाएंगे डायरेक्टली आपके लॉर्ड वेलेस्ली, ठीक है। तो ऐसे करके आप देखोगे पूरी हिस्ट्री उन्होंने पढ़ाई है, जो बहुत ही एक अच्छा तरीका है, नजरिया है हिस्ट्री को पढ़ने का, क्योंकि इससे चीजें आसान लगने लगती हैं। अगर इवेंट वाइज पढ़ोगे ना तो इवेंट्स में क्या होता है, हमारा दिमाग ज्यादा खर्च होता है और हमें लगता है अरे ये कब हुआ था, वो कब हुआ था, हम टाइमलाइन में उलझ के रह जाते हैं। लेकिन जब हम एक ऐसे हिस्ट्री को किसी पर्सन के उसके कार्यकाल में पढ़ते हैं तो हमें चीजें याद भी रहती है और साथ में हम एसोसिएट कर पाते हैं कि अच्छा ये इस कार्यकाल में था तो उस कार्यकाल में ये हुआ था, तो हमें हिस्ट्री अच्छे से याद भी रह जाती है, ठीक है। अब पिछली क्लास में हमने क्या करा था, मैंने आपको क्लास जैसे क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ दोनों मिला के हम पंद्रह दिन में कैसे कवर करेंगे ये मैं आपको बता रही हूँ। क्लास इलेवेंथ का हम लोग ऑलरेडी पहले एक वीडियो रिलीज कर चुके हैं जिसमें मैंने आपको बताया है कि कैसे आप एट डेज के अंदर और लगभग एट पॉइंट फाइव डेज के अंदर आप क्लास इलेवेंथ जो तमिलनाडु की किताब है जिसको आप पूरे साल पढ़ते थे बचपन में, उसको आप कैसे साढ़े आठ दिन के अंदर अंदर कवर कर सकते हो। चौबीस चैप्टर्स है, कम चैप्टर्स नहीं है, बहुत ज्यादा चैप्टर्स हैं। इसमें आप देखोगे आपका एंशिएंट और मेडिवल दोनों पोर्शन कवर हो गया। अब हम चलते हैं क्लास ट्वेल्थ की तरफ। इसमें आपका मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री वाला जो पोर्शन है, क्योंकि क्लास ट्वेल्थ में आपका पोस्ट इंडिपेंडेंस वाला पार्ट भी है और इसमें आपका वर्ल्ड हिस्ट्री वाला पार्ट भी है, जो हम अभी इस वीडियो में नहीं देखेंगे क्योंकि हम सिर्फ मॉडर्न हिस्ट्री से कंसर्न है। तो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री वाला जो पोर्शन है इसको आप कैसे सेवन डेज के अंदर अंदर कंप्लीट करोगे, ये सब चीजें यही अज्यूम करके हैं कि आप एक बिगिनर हो, ठीक है, आपको कुछ नहीं आता है और आप शुरू से नोट्स बनाओगे। मैं नोट्स बनाने के ऊपर बार बार तवज्जो दे रही हूँ, कितने बुक्स होंगे, आप कितना अंडरलाइन करके का क्या क्या रिवाइज कर लोगे, एंड में नहीं हो पाएगा। एक कोई बुक से नोट्स बनाओ और फिर बाकी बुक से आप देखोगे या तो उसी में एडिशन करते चलो या नए पेज जोड़ते चलो। तो एंड में क्या होगा कि सपोज करो आपकी हिस्ट्री के आपने तमिलनाडु की किताब से सपोज करो एंशिएंट हिस्ट्री के आपने पचास पन्नों के नोट्स बनाए, ठीक है, फिर इसी में जब आप देखोगे आप एनसीईआरटी के नोट्स जोड़ोगे तो हार्डली आपके दस पेज और ऐड होंगे, क्योंकि बाकी सारी इन्फॉर्मेशन ऑलमोस्ट कॉमन है, पर दस पेज हो सकता है कि आपके और ऐड हो जाए। तो ऐसे करके आपके 60 पेजेस जो है वो अलग से आपके एंशिएंट हिस्ट्री के हो गए। वैसे आप मेडिवल हिस्ट्री बनाओगे तो मेडिवल हिस्ट्री के आपने सपोज करो तमिलनाडु की बुक से 50 पेजेस या 60 पेजेस के नोट्स बना लिए, तो इसमें फिर से हिस्ट्री से कुछ ऐड करोगे तो 20-30 पन्ने और एक्स्ट्रा ऐड हो जाएंगे। वैसे मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के पहले आपने तमिलनाडु की बुक से बनाए, उसमें कुछ आपने पार्ट जो है वो एनसीईआरटी का ऐड कर दिया और फिर उसी में आपने स्पेक्ट्रम से भी कुछ एडिशंस जोड़ दिए। तो ऐसे करके क्या होगा कि जब आप रिवीजन करने बैठोगे तो आपको ये किताब वो किताब पचास हजार चीजें लेके बैठनी नहीं पड़ेगी, आप अपने नोट्स उठाओगे, वहां से पढ़ाई करते चलोगे और आपका जो रिविजन पहले चार दिन में होता था अब वो मात्र आधे दिन में हो जाएगा। ठीक है, ये फायदा होता है खुद के नोट्स बनाने का, चीजें याद रहती हैं, आप ग्राफ्स बनाते हो, डायग्राम्स बनाते हो, मैप्स बनाते हो, टेबल्स बनाते हो, मेन्स प्री दोनों की तरफ से, दोनों की दोनों की पर्सपेक्टिव से आप तैयारी करने की कोशिश करते हो। ठीक है, तो यही एंगल रखना है, यही माइंडसेट रखना है, यही पर्सपेक्टिव रखना है इन बुक्स को पढ़ते वक्त। जब मैं बोल रही हूँ कि seven days, six days, five days में कंप्लीट करना है, नहीं तो नहीं होंगी, किताबें काफी लंबी है, फैक्चुअल चीजें बहुत ज्यादा है, एक एक महीना लग जाता है लोगों को करने में, लेकिन हमें इतना बड़ा टारगेट नहीं रखना, हमें अपनी प्रिपरेशन को थोड़ा सा जनरलाइज तो रखना है, लेकिन इतना जनरलाइज नहीं कि फिर सालों लग जाए। ठीक है, तो अब हम चलेंगे तमिलनाडु क्लास ट्वेल्थ के ऊपर। इसका मैंने ब्रीफ आपको पहले भी दे दिया था, और जहां पे मतलब जैसे वन टू थ्री एक दिन हो जाएगा, और जहां पे अगर मैंने लिखा है आधा दिन तो मतलब उसको आधा दिन ही लगेगा। ठीक है, तो एक बार अब हम क्या करेंगे, अब हम बुक देखेंगे। ठीक है, तो ये देखो आपकी है क्लास ट्वेल्थ की जो तमिलनाडु जो बोर्ड की किताब होती है ये वो है, इसको आप देखते जाओगे, ये मेरा वाला एडिशन है। फिर इसमें जब आप देखोगे तो ये आपको ऐसा दिखेगा सिलेबस। ठीक है, इसमें यूनिट्स हैं और यूनिट्स के अंदर आपके चैप्टर्स हैं। तो इसमें देखो आपके जो काम के यूनिट्स है ना वो यहाँ तक खत्म हो जाएंगे जहां पे आपका मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री खत्म हो जाता है। इसके बाद ये वाला जो यूनिट यूनिट है वो है पोस्ट इंडिपेंडेंस हिस्ट्री का, और इसके बाद जो बचे हुए यूनिट्स हैं, ठीक है, टिल टेंथ, वो है आपके वर्ल्ड हिस्ट्री का पार्ट। ठीक है, तो वो हमको इस वीडियो में नहीं करना है, हमको सिर्फ मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री तक करना है। तो आपको फोर यूनिट्स करने हैं और नाइन चैप्टर्स करने हैं। कितने दिन के अंदर? सेवन डेज के अंदर। मुझे बताओ क्या मैंने कुछ ज्यादा मांग लिया? सेवन डेज के अंदर मैं आपसे सिर्फ नाइन चैप्टर्स करने को बोल रही हूँ, तो लगभग लगभग मैं आपको एक चैप्टर के लिए अगर मैं देखूं तो मैं आपको एक दिन दे ही रही हूँ। तो आपको नहीं लगता कि ये तो मतलब आ, काफी सही स्ट्रैटेजी है? अगर मैं देखा जाए, अगर मैं आपसे बोलूँ कि हम हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं तो, है ना, तो ये तो अच्छी चीज है ना कि हम इसको आराम से कर पा रहे हैं। ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा। ओके, तो आ, अब आप यहाँ पे देखो, तो ये देखो आई थिंक सेवन डेज से तो कम ही लगना चाहिए, लेकिन मैं आपको इतना टाइम इसलिए दे रही हूँ क्योंकि आप नोट्स बनाओगे। नोट्स बनाए बिना अगर किसी ने काम किया तो मेरे से बात मत करना आप, क्योंकि ये सच में आपको बहुत भारी पड़ जाएगा। ठीक है, तो मतलब नोट्स तो आपको बनाने ही बनाने हैं, और साथ साथ में आपको क्या करना है, पीछे ना अपेंडिक्स दे रखी है। अब इसमें भी आपका देखोगे तो मैं एक बार आपको दिखा देती हूँ।
पीछे की साइड पे जाओगे तो अरे आ, हाँ, तो ये देखो, दिख रहा है आपको, इन्होंने पूरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का ऐसे टाइमलाइन बना रखा है। तो ऐसा टाइमलाइन आपको खुद भी अपनी कॉपीज में खुद के लिए भी बनाना है। एक नेशनल मूवमेंट का टाइमलाइन बनाना है, एक आपको आप देखोगे मॉडर्न हिस्ट्री का टाइमलाइन बनाना है, ठीक है, एक आपको गवर्नर जनरल का, एक आपको इवेंट्स का, ठीक है, ऐसे करते करते टाइमलाइन बनाओगे। इसलिए मैं आपको सात दिन दे रही हूँ, ठीक है, नहीं तो मैं भी चाहती तो एक दिन के अंदर रफा दफा कर देती। अभी देखो यहाँ पे क्या है कि कुछ इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल्स हैं और उनके उनके टाइम पे क्या क्या हुआ वो सब हो जाएगा, उनका कार्यकाल हो जाएगा। तो ये देखो, ये इन्फॉर्मेशन भी आपकी कॉपी में होनी चाहिए, ठीक है। तो अपेंडिक्स को इंक्लूड करते हुए मैं बता रही हूँ कि आपको इतना टाइम लगेगा ही लगेगा, ठीक है। अब आ जाओ, देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, चैप्टर जो आपका वन है, ठीक है, इसको हम लगभग लगभग आप देखोगे एक दिन देंगे, क्योंकि इसमें क्या है आपके, देखो वैसे तो है क्या, मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पे। जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि आपका सिलेबस है, यूनिट्स है, ठीक है। अब इन यूनिट्स के अंदर आप देख सकते हो कि आपके नाइन्थ तक ही खत्म हो रहा है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपका कंटेंट पेज दे रखा है, जिसके अंदर इन्होंने क्या कर रखा है, इन्होंने एक्चुअली डिवाइड कर रखा है। तो एक्चुअली में जो आपके चैप्टर्स बन के आते हैं ना, वो आते हैं ये नाइनटीन, ठीक है। अब आपको दिख रहा है यहाँ पे, जैसे आपने ये वाला लिया तो ये वॉरेन हेस्टिंग्स का चैप्टर हो गया, ठीक है। फिर आपका जो सेकंड चैप्टर होगा वो होगा कॉर्नवालिस वाला, देख रहे हो। तो ऐसे करके आपके टोटल बनते हैं उन्नीस चैप्टर्स, ठीक है। तो हम लोग ये उन्नीस जो छोटे छोटे लेसन्स हैं, लेसन्स बोल लो चैप्टर्स नहीं, तो ये जो उन्नीस लेसन्स हैं इनको हम लोग सेवन डेज के अंदर कवर करेंगे। ज्यादा हेक्टिक नहीं है, हार्डली दो ढाई चैप्टर एक दिन में होगा और इजीली ये सारी चीजें हो जाएंगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ये जो लेसन है, चैप्टर नहीं, अब हम लेसन की बात करेंगे, तो लेसन वन, लेसन टू और लेसन थ्री ये हम करेंगे एक दिन के अंदर, ठीक है। और इसको करेंगे कैसे, जैसे ये वाला लेसन है वॉरेन हेस्टिंग के बारे में, सेकंड वाला जो लेसन है ये है आपका कॉर्नवालिस के बारे में, और जो थर्ड वाला लेसन है वो आपका होगा वेलेस्ली के बारे में, ठीक है। तो ये तीनों चैप्टर्स या सॉरी लेसन जो है वो हम एक दिन में कवर करेंगे, ठीक है। आपको हेस्टिंग्स का कवर करने में टाइम लगेगा। आप क्या करोगे, ऐसा अपना शीट्स होती है ना वो लोगे, उन शीट पे यहाँ पे लिखोगे वॉरेन हेस्टिंग, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा उनका इंट्रोडक्शन, फिर इसी के साथ आप एक टेबल, मतलब टेबल बना के कंपैरिजन करोगे, तो एक ही पेज में तीन टेबल्स होंगे आपके, वॉरेन हेस्टिंग, कॉर्नवालिस और आपका वेलेस्ली, ठीक है, ऐसे करके। और फिर ये अगले पेज में भी कंटिन्यू रहेगा, ठीक है। जो जो अगर रिफॉर्म्स हो रहे हैं तो रिफॉर्म्स तीनों के एक ही पेज में लिखना, ऐसा नहीं कि इसका पहले लिख दिया इसका बाद में, ऐसे नहीं, ठीक है। इनका इनका फीचर, इनके फीचर्स कैसे थे, इनके फीचर्स कैसे थे, इनके फीचर्स कुछ अगर सिर्फ वॉर इनके टाइम पे हुआ है तो सिर्फ इनके टाइम पे लिखो, इनके टाइम पे जो वॉर है वहीं पे लिखो, समझ में आ रहा है। ऐसे करके आप कंपेरिजन के फॉर्म में ये तीनों गवर्नर जनरल्स को पढ़ोगे, ठीक है। ऐसे ही पढ़ना, नहीं तो याद नहीं रहेंगी चीजें, आप कंफ्यूज हो जाओगे। अगर आप इसको ऐसे प्लेन पढ़ते जाओगे ना तो आप फिर कंफ्यूज हो जाओगे कि ये उसमें था या उसमें था, सर टेबल के फॉर्म में याद रहेगा, अच्छा हाँ ये बीच वाले में था, मतलब ये कॉर्नवालिस में था। तो ऐसे हमारे दिमाग को चीजें याद रहती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा हेस्टिंग्स। हेस्टिंग्स को पढ़ने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो आपको हो सकता है कि चार पांच घंटे सिर्फ हेस्टिंग्स में निकल जाए। कॉर्नवालिस में आपको अगेन तीन घंटे लग सकते हैं, तीन से चार घंटे, और फिर आपके पास जो दो तीन घंटे बचे हैं, वेलेस्ली उतना बड़ा नहीं है तो आपको दो तीन घंटे वेलेस्ली में लगेंगे, ठीक है, लॉर्ड वेलेस्ली में। तो ऐसे करके आपका एक दिन में लेसन वन टू थ्री आपका कवर होगा, ठीक है। तो ऐसे आपका लेसन वन टू थ्री कवर होगा। फिर आ जाओ आप अपने लेसन फोर पे। तो लेसन फोर फाइव सिक्स वापस से हम एक दिन के अंदर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो लेसन फोर जिसमें आपके आ जाएंगे हेस्टिंग्स, फिर लेसन फाइव ये रहा आपका जिसमें आ जाएंगे आपके विलियम बेंटिक, और लेसन सिक्स, ठीक है, जिसमें आएंगे आपके डलहौजी, आपके बिल्कुल अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पहले वाले, ठीक है। तो आपका वापस से तीन हो गए। वापस से अब आप देखोगे, आप ऐसे टेबल बनाओगे, यहाँ पे विलियम बेंटिक लिखोगे, यहाँ पे आपका डलहौजी वगैरह आ जाएगा, ठीक है, आपका विलियम बेंटिक आ जाएगा, आपका डलहौजी आ जाएगा और आपका मार्क्वेस ऑफ हेस्टिंग्स आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करके तीनों का आप फिर से टेबल बनाओगे और तीनों के बारे में फिर से वैसे कंपैरिजन करते हुए लिखोगे, ठीक है। जो रिफॉर्म्स हुए हैं, जिन्होंने क्या क्या किया है, उनका कार्यकाल कैसा था, क्या क्या वॉर्स हुए हैं और वो सारी चीजें, सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट कहाँ कहाँ पे हुए थे, डलहौजी के टाइम पे आप देखोगे अलग अलग रिफॉर्म्स हुए हैं, तो उसकी भी हेडिंग बना बना के लिखना, ठीक है। तो ये वापस से बता रही हूँ, आपका जो लेसन फोर है, एक मिनट, इसको करने में टाइम नहीं लगेगा, ये छोटा सा ही है एक्चुअली, क्योंकि मार्क ये लॉर्ड हेस्टिंग्स जो है ये वॉरेन हेस्टिंग्स वाले नहीं है, ये दूसरे वाले जिनको हम लोग मार्क्वेस ऑफ हेस्टिंग्स भी बोलते हैं, ये अलग है, ठीक है। तो इसको करने में आपको लगेंगे दो से तीन घंटे, फिर विलियम बेंटिक को करने में आपको लगेंगे चार घंटे और आपको डलहौजी को करने में भी लगेंगे चार घंटे, ठीक है। तो ऐसे करके आप देखोगे आपका एक दिन में चैप्टर फोर, फाइव और सिक्स पूरे कंप्लीट हो गए। तो मतलब दो दिन में हमने छह लेसन जो थे वो पूरे कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। फिर आ जाओ अब आप नेक्स्ट डे पे, जहां पे हम क्या करेंगे, दो ही लेसन करेंगे, लेसन सेवन और लेसन एट। लेसन सेवन में बेसिकली जो ब्रिटिश की रेवेन्यू पॉलिसीज थी, जिसमें आप ryotwari system, permanent settlement system, Mahalwari system, ये सब पढ़ते हो। तो फिर से टेबल बनाओगे, परमानेंट सेटलमेंट, रियोतवारी, महलवारी, ठीक है। ऐसे करके तीनों के क्या क्या डिफरेंसेस हैं, तीनों में क्या क्या हुआ, कौन से कौन से रीजन में हुए, कौन कौन से लीडर्स थे, इसके अंदर क्या फायदा हुआ, क्या नुकसान हुआ, वो सारी चीजें, फेलियर था, सक्सेस था, सब ऐसे टेबल फॉर्म में कंपैरिजन करते हुए लिखोगे, ठीक है। इसको करने में पांच छह घंटे लग जाएंगे आपको, क्योंकि नया टाइप का सिस्टम है तो आपको टाइम लग सकता है, या मैक्स टू मैक्स देखो मुझे लगता है कि तीन चार घंटे में हो जाना चाहिए, पर चार घंटे का टारगेट लेके चलो, ठीक है। तो चार घंटे में वाला हो जाएगा, और जब बचे हुए आपके पास आठ घंटे हैं, नौ घंटे हैं, उसमें आप करोगे ये लेसन एट, क्योंकि इसमें वो आपके जो उनके रिफॉर्म्स थे कि भाई उन्होंने एजुकेशन में क्या क्या रिफॉर्म्स लाए, अलग अलग कमीशन के बारे में क्या क्या पॉलिसीज रही, सोशल में आप देखोगे क्या क्या रिफॉर्म्स हुए। तो इसमें अब तक जो आपने रिफॉर्म्स पढ़े हैं कि बेंटिक के टाइम पे क्या हुआ, डलहौजी के टाइम पे क्या हुआ, वो सारे भी आप यहाँ पे एक सॉर्ट ऑफ रिविजन भी हो जाएगा आपका, ठीक है, ठीक है। किस किसने कौन से कौन सी एक्ट्स पास करे, इंडिया में कौन से कौन से लोग थे, जैसे ईश्वर चंद्र विद्यासागर हो जाएगा, विडो रीमैरिज एक्ट हो जाएगा, सती को अबॉलिश करने में राजा राम मोहन रॉय जी का हाथ हो जाएगा, विडो आप देखोगे वापस से रीमैरिज करने में बच्चों की एजुकेशन के लिए, चाइल्ड राइट्स के लिए, लेबर हटाने के लिए, तो अलग अलग आप देखोगे लोगों ने हो जाएगा। इसमें आपके ना, इसमें रिफॉर्मर्स भी आ जाएंगे, जैसे आपको पेरियार के बारे में पढ़ने को मिलेगा, अंबेडकर साहब के बारे में, ज्योतिबा राव फूले के बारे में, है ना, तो इसमें वो सब भी आ जाएगा। तो इसलिए मैं बोल रही हूँ कि चैप्टर सेवन एंड एट को करने में आपको लगभग लगभग एक दिन लग जाएगा, ठीक है। फिर आता है, अब आपका आएगा चैप्टर लेसन नाइन, लेसन टेन और लेसन इलेवन, ठीक है। इसमें पाइका रेबोल, ये आपका पाइका करार रेबोलियन हो जाएगा, रेबेलियन हो जाएगा। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, चाहो तो छोड़ सकते हो क्योंकि ये तमिलनाडु बुक में है तो ऑब्वियसली ये वहाँ के रीजन का है, तो इसलिए ज्यादा आप देखोगे डिटेल में दिया है। इतना डिटेल में बाकी लोगों को पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसमें ऊपर ऊपर से तो सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, एक पेज के वो निकाल लेना, ठीक है। तो ज्यादा से ज्यादा दो घंटे लगेंगे। चैप्टर टेन में आपका वेलोर म्यूटिनी है जो काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम जो बोलते हैं ना अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति, उसके पहले आप देखोगे ऑलरेडी एक सीपॉय म्यूटिनी हुई थी, वेलोर म्यूटिनी, तो उसके बारे में पढ़ना इंपॉर्टेंट है। इसमें टीपू सुल्तान के बच्चे का भी हाथ आ जाएगा, कैसे उन्होंने वापस अपने किंगडम लेने की कोशिश भी करी थी, तो काफी इंटरेस्टिंग है, पढ़ने में टाइम मतलब मजा आएगा, टाइम थोड़ा सा ही लगेगा, तो तीन चार घंटे इसको लगेंगे। और फिर आ जाएगा आपका लेसन इलेवन, ठीक है, ये टेन हो जाएगा वेलोर म्यूटिनी वाला, छोटा सा ही है। और लेसन इलेवन है आपका अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति, ठीक है, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, ठीक है। तो अट्ठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है इसको पढ़ने में थोड़ा टाइम लगेगा, चार पांच घंटे लगेंगे, क्योंकि इसमें आप कॉजेस भी देख रहे हो कि भैया क्यों एकदम से एकदम से क्रांति हो गई, ठीक है, इस क्रांति में क्या क्या हुआ, कैसे कैसे रीजन्स इन्वॉल्व थे, कौन से कौन से लीडर्स थे। तो इसमें वापस से मैप बनाएंगे, दिल्ली में कौन कौन था, मेरठ में कौन था, आपका लखनऊ में कौन था, इलाहाबाद में कौन था, बरेली में कौन था, ठीक है, कानपुर में कौन था, बिहार में कौन था, आपके कंवर सिंह वगैरह, और फिर इसका फेलियर क्यों हुआ, ठीक है। तो ऐसे करके आपने चैप्टर नाइन, टेन और इलेवन ये एक दिन में कंप्लीट कर दिया। तो मतलब आपके चार दिन निकल चुके हैं, हमारा सात दिन का टारगेट है और चार दिन में हमने ऑलरेडी ग्यारह चैप्टर, ग्यारह लेसन कर लिए हैं। हमारे पास आठ ही लेसन बचे हैं और तीन दिन है, हो जाएगा ना इजीली। देख रहे हो आप, बिल्कुल लोड नहीं पड़ रहा है, ऐसा नहीं लग रहा आपको कि बहुत लोड लेके पढ़ाई कर रहे हैं। मैं आपको घंटों का भी डिस्ट्रीब्यूशन बता के चल रही हूँ ताकि आप आसानी से इन चीजों को उसी टाइम फ्रेम के आसपास plus minus one plus minus two करते हुए पढ़ते चलें, ठीक है। फिर आ जाएगा आपका लेसन ट्वेल्व और लेसन थर्टीन और लेसन फोर्टीन। ये तीनों चीजें हम आप देखोगे एक दिन के अंदर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें आप फिर से आप क्या करोगे, फिर से आप वाइस रॉय वॉइस पढ़ोगे। भाई अट्ठारह सौ सत्तावन के पहले थे आपके गवर्नर जनरल, अट्ठारह सौ सत्तावन के बाद आ जाएंगे आपके वाइस रॉयज, ठीक है। आ, तो आपके अब आपके तीन इंपॉर्टेंट वाइस रॉयज हैं, एक है आपका लिटन, एक है आपका रिपन, ठीक है, और एक है आपका कर्जन। वही तीनों का ऐसे टेबल बनाते हुए अलग अलग करते हुए आप इस चैप्टर को पढ़ोगे। इसको पढ़ने में अकेले आपको छह सात घंटे लगेंगे क्योंकि तीनों ने अपने कार्यकाल में मचाया है, ठीक है। एक ने अच्छे के लिए मचाया, एक ने बुरे के लिए मचाया और एक ने तो हमारा पार्टीशन ही करा दिया, ठीक है। तो <laughs> इसलिए आप देखोगे इसको पढ़ने में काफी टाइम लगेगा आपको। तो लगभग लगभग मैं सात आठ घंटे भी अगर बोल दूं तो लग सकते हैं आपको, ठीक है, अगर प्रॉपर नोट्स बना के करोगे। ये ऐसे मैं बता रही हूँ, फिर से रीडिंग करी किसी ने, ठीक है, और बोला कि मैडम हमने दो, दो घंटे में कंप्लीट कर लिया तो, तो होगा ना यार। नॉवल की तरह पढ़ोगे तो नॉवल कितनी स्पीड से पढ़ोगे, अगर नोट्स बनाओगे, टेबल वगैरह बनाओगे, उसको मतलब उस काम को ऐसे करने की कोशिश करोगे कि दोबारा आपको वापस से बुक देखनी ना पड़े, तो ऑब्वियसली टाइम लगता है। तो उस हिसाब से मैं बता रही हूँ कि सात आठ घंटे लग जाएंगे आपको इस अकेले चैप्टर को करने में, ठीक है। और फिर आता है आपका चैप्टर थर्टीन, जिसमें आप जो सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स है जो अलग अलग, ठीक है, इसको करने में वापस से छह सात घंटे लग जाएंगे। तो ये थोड़ा सा हैवी दिन रहेगा आपका, क्योंकि मतलब इसमें काफी कुछ पढ़ना है आपको, ठीक है। तो इसमें आपको छह घंटे आसानी से लग जाएंगे। तो यहाँ पे फिर से बता रही हूँ टेबल बनाना, राजा राम मोहन रॉय, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, फिर दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद, ठीक है, ये सारे आपके हिंदू रिफॉर्म मूवमेंट्स, फिर आपके मुस्लिम रिफॉर्म मूवमेंट्स, फिर आपके पारसी रिफॉर्म मूवमेंट्स, ठीक है, फिर आपके साउथ इंडिया में भी कुछ दो तीन रिफॉर्म मूवमेंट्स है वो भी है, तो सिख रिफॉर्म मूवमेंट्स। तो ऐसे कर करके आप देखोगे आप पूरा ये बनाओगे। इसको बनाने में बोल रही हूँ अच्छा खासा टाइम लगेगा, प्रॉपर टेबल बना के पढ़ना, नहीं तो चीजें याद नहीं रहेंगी, बुक्स याद नहीं रहेंगी, लीडर्स याद नहीं रहेंगे, रीजन याद नहीं रहेंगे, क्या मोटो था, क्या उन्होंने कहा था, गो बैक टू वेदास हो जाएगा, वो सारे डायलॉग्स किसने दिए थे, कौन से न्यूज़पेपर चलाते थे, संवाद कौमुदी हो गया, गिफ्ट टू आप देखोगे, मोनोथीस्ट, तो ये सारी चीजें आपको याद करनी है, ठीक है। और फिर आपका सबसे इजी चैप्टर आएगा, क्योंकि यहाँ से शुरुआत होती है आपके इंडियन नेशनल मूवमेंट की, जहाँ पे सबसे पहला फेज होता है आपका मॉडरेट फेज, ठीक है, जिसमें ज्यादा कुछ है नहीं, क्योंकि बहुत सिर्फ इसमें आपको इंडियन नेशनल, एक तो मॉडरेट्स कौन थे, उनके लीडर्स कौन थे, उनका कैरेक्टरिस्टिक्स आ जाएगा, इन्होंने कौन सी कौन सी बुक्स पब्लिश करी, इनके टाइम पे कौन से कौन से कांग्रेस सेशंस हुए, किसकी प्रेसिडेंसी के अंदर हुए, इनके टाइम पे क्या क्या हासिल हुआ। तो ये बहुत इजी सा चैप्टर है, छोटा सा चैप्टर है, हार्डली दो तीन घंटे में हो जाएगा और इसमें ज्यादा है भी नहीं, ठीक है। तो फिर से आप वही टेबल बना के अलग अलग मॉडरेट्स के फॉर्म में पढ़ोगे, फिर यहाँ पे एक्सट्रीमिस्ट इनको कंपेयर करते हुए यहीं पे चलोगे, ठीक है, जो नेक्स्ट चैप्टर होगा। तो ऐसे करके आपका लेसन ट्वेल्व, लेसन थर्टीन और लेसन फोर्टीन आपका एक दिन में कंप्लीट होगा, ठीक है। ये थोड़ा हैवी डे रहेगा, लेकिन ठीक है, कभी मतलब चार दिन से मस्ती कर रहे हो, धीरे धीरे पढ़ रहे हो, तो एक दिन तो हैवी निकाल सकते हो, ठीक है, ये अज्यूम करके चल रही हूं मैं, ओके। तो लेसन फोर्टीन, तो आपके फोर्टीन जो चैप्टर्स हैं वो आपके पांच दिन में हो चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। अब आपके पास दो दिन है और ले दे के आपके पास अब पांच ही चैप्टर्स बचे हैं, तो इजी टू मैनेज। फिर आएगा आपका लेसन फिफ्टीन और लेसन सिक्सटीन। लेसन फिफ्टीन करने में टाइम नहीं लगेगा, ये है आपका एक्सट्रीमिस्ट फेज, तो इसमें आपके लीडर्स के बारे में इंफॉर्मेशन दे रखी है। आप फिर से चार्ट बनाओगे, यहाँ पे बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और आ, आपके औरबिंदो घोष भी आएंगे, और आपका लाल बाल पाल, तो आपका आ, ये पाल साहब, ठीक है, तो वो भी आ जाएंगे, ओके। तो ऐसे करके देखो ये लीडर्स के बारे में दे रखा है इन्होंने, यहाँ पे उन्होंने क्या क्या करा, फिर उसके बाद होम रूल मूवमेंट क्या था वो उसके बारे में अलग से नोट्स बनाओगे, उसमें कौन कौन से लीडर्स इन्वॉल्व थे, और फिर यहाँ पे छोटा सा एक पार्ट है रेवोल्यूशनरी मूवमेंट का, ठीक है। इसको करने में ज्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए, हार्डली चार घंटे लगने चाहिए आपको, चार से पांच घंटे। और फिर आता है आपका सबसे मेजर पार्ट, जिसको करने में सात आठ घंटे लगेंगे, क्योंकि ये पूरी हिस्ट्री है उन्नीस सौ सोलह से हमारे आजादी तक की, उन्नीस सौ सैंतालीस तक की, ठीक है, लिटरली पूरी हिस्ट्री है। यहाँ पे आपका civil disobedience, non cooperation movement, आपका क्विट इंडिया मूवमेंट, आपके Simon commission, Wavell plan, Desai Liaquat pact, आपका माउंटबेटन प्लान, सारी चीजें आ रही है इसके अंदर, cabinet mission plan, interim government, ठीक है, जलियांवाला बाग, रावलेट सत्याग्रह, फिर आपका नेहरू रिपोर्ट, ठीक है, तो तो ये सारी चीजें आप देखोगे, पूना पैक्ट, लखनऊ पैक्ट, ये सब यहीं पे आ रहा है, ठीक है। तो इसलिए ये थोड़ा सा आप टाइमलाइन वाइज बनाते हुए, इवेंट वाइज बनाते हुए, ऐसे करते हुए चलना। यहाँ पे गांधी जी का मेजर इन्फ्लुएंस रहेगा, ठीक है। तो इसको करने में आराम से नोट्स वोट्स बना के सात आठ घंटे लगाना। तो अब आपके सोलह चैप्टर्स हो चुके हैं और आपके छह दिन निकल चुके हैं, ठीक है। अब आप बोलोगे कि मैम एक दिन में हम 17, 18, 19 तीनों चैप्टर्स करें, तो ये देखो 17 चैप्टर है आपका role of Tamil Nadu in Indian national movement. तो अगर आप इस स्टेट को बिलोंग करते हो तो, तो आपको ये इन डिटेल पढ़ना ही है, इन डेप्थ पढ़ना ही है। लेकिन अगर कोई बाहर से है तो उसको इतना इन डेप्थ नहीं पढ़ना, आपको सिर्फ ऊपर ऊपर से जो लीडर्स है ना इनके नाम देख लो और थोड़ा बहुत इनके काम के बारे में पढ़ लो। तो इसको पढ़ने में आपको इस चैप्टर को हार्डली एक से दो घंटे से ज्यादा नहीं लगाना है, ठीक है। वैसे ही आपका जो 19 चैप्टर है वो है जस्टिस पार्टी रूल, 18 चैप्टर जो है वो है जस्टिस पार्टी रूल के बारे में, ठीक है। अब जस्टिस पार्टी स्पेसिफिकली आप देखोगे तमिलनाडु रीजन में ऑपरेट कर रही थी, तो वही है कि वहां के लोगों को इसके बारे में ज्यादा जानकारी होनी चाहिए क्योंकि आप उस स्टेट को बिलोंग करते हो, उनका ओरिजिन कैसा हुआ और वो सारी चीजें, ठीक है। और अच्छा मुझे बताना जरा, जो पुरानी जस्टिस पार्टी थी वो आज किस फॉर्म में एग्जिस्ट कर रही है? आ, मतलब उसके कुछ अंश आपको मिल जाएंगे किसी पार्टी में, तो वो कौन सी पार्टी है जरूर बताना मुझे कमेंट्स में। और हमें क्या करना है, जो बाकी लोग हैं उनको बेसिकली ऊपर ऊपर से थोड़ा थोड़ा देखना है कौन से कौन से लीडर्स इन्वॉल्व थे, पहले इस पार्टी का नाम क्या था, बाद में क्या हुआ, इन्होंने क्या रिफॉर्म्स करने की कोशिश करी, क्योंकि इससे आप अपने मेंस का आंसर लिख सकते हो। अगर आपसे कोई पूछे कि भाई उस समय पे और कौन सी पार्टी थी जिसने अच्छे काम करे, तो आप बता सकते हो कि कैसे इन्होंने मतलब अच्छे अच्छे काम करने की कोशिश करी, कैसे आप देखोगे टेम्पल एंट्री मूवमेंट्स भी हुए, कैसे आप देखोगे इन्होंने बच्चों की जो मैरिज होती थी उसको हटाने की कोशिश करी, विडो रीमैरिजेस, मतलब अच्छे अच्छे सोशल काम करने की कोशिश करी, एजुकेशन पे फोकस किया, फ्री में उसको एजुकेशन देने की कोशिश करी। और तो इन दोनों चैप्टर्स को करने में चार से पांच घंटे से ऊपर मत लगाना। और फिर आपका आता है चैप्टर 19 या लेसन 19, ये आपको ढंग से करना है क्योंकि इसमें है सारी एक्ट्स, ठीक है। आप क्या करोगे, लोगे पेज और हर एक्ट को कंपेयर करते हुए चलोगे। जैसे आपका यहाँ पे आएगा रेगुलेटिंग एक्ट 1773, फिर आएगा पिट्स इंडिया एक्ट 1784, फिर आएगा रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1793, ठीक है, ऐसे करके वैसे आएगा। फिर आएगा आपका इंडियन काउंसिल एक्ट, फिर आएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858, फिर इंडियन काउंसिल एक्ट आ जाएगा 61 का, फिर आपका 1892 का और 1909 का, फिर आएंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के और 1935 का, और फिर आएगा इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 का। इसको करने में छह सात घंटे लगेंगे अगर आप प्रॉपरली ऐसे टेबल वाइज नोट्स बना बना के करोगे। हर एक के जो एक्ट है वैसे एक्ट को ऐसे टेबल फॉर्म में लिखते जाओ, फिर तीन तीन चार चार एक्ट एक पेज में लिख लो ऐसे कंपैरिजन फॉर्म में, और अलग अलग पॉइंट्स जो है उनके वो उसी के नीचे लिखते जाओ। ऐसे क्या होगा, कभी कंफ्यूजन नहीं होगी और आपको आसानी से चीजें याद भी हो जाएंगी, ठीक है। तो इसी के साथ अब ये वाला चैप्टर हमारा लेसन हमारा है नहीं, हमको करने थे 19 लेसन जो हमने कर लिए हैं। तो 19 लेसन में हमारा पूरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का पोर्शन तमिलनाडु की किताब से यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। हमें लगभग लगभग आप देखोगे सेवन डेज ही लगे हैं और बहुत आसानी से हमने किया है। मैंने घंटों वाइज डिस्ट्रीब्यूशन आपको दिया है तो वो याद रखना, प्लस माइनस चलता है। अब सात का दस हो जाए किसी का, सात का तीन भी हो सकता है किसी का, वो डिपेंड करता है बहुत सारे फैक्टर्स पे।
लेकिन सेवन डेज का एवरेज लेके चलोगे तो मैं मान के चल रही हूँ कि दस दिन के अंदर कंप्लीट कर दोगे, ठीक है। तो ताकि आपका क्या होगा, ऐसा नहीं होगा कि सिलेबस ही आपका लटकता जा रहा है। भाई बेसिक सिलेबस कंप्लीट करोगे तभी तो आगे एमसीक्यूज दोगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करोगे, आगे और एक्स्ट्रा चीजें पढ़ोगे, करंट अफेयर्स से उसको डोमिनेट करोगे। बेसिक ही खत्म नहीं करोगे तो <laughs> एक्स्ट्रा एड ऑन कब करोगे? बेसिक्स तो करनी है ना, ये सारी बुक्स तो बेसिक्स में आती हैं, तो ये तो आपको करनी ही पड़ेंगी। तो ये पहले करके रख दो, दस दस दिन का टारगेट बनाओ, तो तीन महीने के अंदर अंदर आप देखोगे या दो महीने के अंदर अंदर आप इजीली सारी बेसिक बुक्स को कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। जैसे लक्ष्मीकांत को करने में आप मैक्स टू मैक्स पंद्रह दिन ले लो, स्पेक्ट्रम को करने में पंद्रह दिन ले लो, समझ रहे हो। फिर आपका तमिलनाडु की बुक को पंद्रह दिन ले लो। वैसे ही आप देखोगे कि एनसीईआरटीज करने में अलग से आप सारी एनसीईआरटी मिला के आप बीस दिन के अंदर निपटा सकते हो, ठीक है। तो ऐसे करते करते आप देखोगे दो महीने के अंदर अंदर या टू पॉइंट फाइव मंथ्स के अंदर अंदर जो है बेसिक किताबें होती है ना, जो किसी भी सब्जेक्ट की आपको करनी होती है, सारे सब्जेक्ट्स मिला के, चाहे वो एनवायरमेंट हो, पॉलिटी हो, इकोनॉमी हो, हिस्ट्री हो, मॉडर्न हो, पोस्ट इंडिपेंडेंस हो, ऐसे करके मैं एटलीस्ट थ्री मंथ्स के अंदर अपना पूरा पोर्शन खत्म कर सकती हूँ। और उसके बाद आप देखोगे current affairs plus previous year questions plus जो भी आपके एक्स्ट्रा क्वेश्चंस होते हैं वो आप आसानी से फिर अपने एग्जाम के पहले जो आपको तीन महीने मिलते हैं उसमें रिवीजन करो और ये सारी चीजें करते चलो, ठीक है। तो कैसे आपका सिलेक्शन नहीं होगा? तो वही चीज है, गारंटी तब होगी किसी चीज, गारंटी किसी चीज की तब होगी जब हम उसमें उतनी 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 ज्यादा मेहनत डालेंगे, ठीक है। तो आई होप कि आपको मजा आया होगा। कुछ क्वेश्चंस पूछे उसका आंसर जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। आपको और कोई बुक का अगर चाहिए मेरे सा, मेरे आ, मेरे से कि मैम इसका टाइम टेबल बता दीजिए, आप कैसे इसको कंप्लीट करना है, क्योंकि घंटों वाइज डे वाइज मैं आपको डिस्ट्रीब्यूशन बताती चल रही हूँ, तो आप जरूर बताइएगा। हम आपकी क्वेरीज को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। अगर lectures पसंद आ रहे हैं तो भी जरूर लिख के बताइएगा। हम फिर से मिलेंगे दूसरी बुक को कवर करने के लिए, तब तक के लिए धन्यवाद।